मैं आज फिर कह रहा हूँ, एक मेसेज जाता है आपकी जिन्दगी में, कि जिन्दगी में आपकी बर्निंग डिजायर जब होती है, तो प्रकरती के नियम भी फेल हो जाते हैं, एक घोडो की रेश थी, अलग-अलग पंचायतों से घोडे बुलवाएगे, एक पंचायत में घ घोड़ा नहीं था, तो पंचायत ने कहा, भाईसाब अने गाउं की जद का सवाल है, उन्हों ने बोला क्या किया जाए, कि घोड़ा नहीं है, गदे को तयार करो, अब उन्हों ने पूरे गाउं ने ढूंड़ा, गदो में अड़कंप मच गया, और हम मरवा दिया रहे, ग बेजो, नहीं तू कर सकता है, तू कर सकता है, उसको तूप्ये गाउं की जद के लिए, रेस में जाएगा, पंचायत की जद के लिए, पूरा लुट जाएगा, लोट जाएगा, लेकिन मैं जाएगा, सरपंस तयार सारी टीम तयार और गदे को लाके खड़ा कर दिया रेशिंग की लाइन पे और गदा बिलकुल रेडी लेट में देखा गोडे और अरब बारे मर गे रहे राइट में मर गे रहे बारे कांपने लगे पाऊं अब गदा वहाँ तो ठीक ता लेकिन गोडों में पोंचने के बाद तो फरक पड़ता है ना कांप रहा है तांगे कांप रही है और विशिल बजने वाली है और विशिल बजने के पाँ सेकिंड पहले वो हुआ जिसने प्रकरती के नियमी बदल दी विशिल बजने के पाँ सेकिंड पहले गाउं के सरपंच ने गदे की पूच उठा के आदा किलो मिर्ची डाल दी आदा किलो मिर्ची डाल दी और आप कह रहे हो कि रेस का रिजल्ट क्या हुआ रहे है रिजल्ट छे महिने तक गदार रुकाई नहीं रुकाई नहीं रुकाई नहीं रुकाई नहीं पाँ छे रेस ओर हो गई छे मेने में वो रुकाई नहीं क्यों जिसके आग लग रही होती है ना आग वो नहीं रुक सकता एक गदाबी गोडों को हरा सकता है जब डिजायर अपनी तडब पे होती है इस कहानी का मेसेज यह है अगर जिंदगी में आप भी कुछ कर गुजरना चाहते हो अपनी डिजायर को थोड़ा होले होले अब थोड़ा सा आच देना चालू करो